जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, हिंदू धर्म में होली का त्यौहार बहुत ही विशेष महत्व रखता है। इस त्यौहार को बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में जाना जाता है। होली का त्यौहार दो दिन तक मनाया जाता है। फाल्गुन माह की पूर्णिमा के दिन होलिका दहन किया जाता है और वहीं अगले दिन होली खेली जाती है, जिसे धुलेंडी कहा जाता है। इस त्यौहार पर कई परंपराओं को निभाया जाता है। इसी में से एक परंपरा है नवविवाहित दुल्हन का अपनी पहली होली पर मायके जाना। होली के मौके पर सभी नई दुल्हन अपनी पहली होली अपने मायके में ही मनाती हैं। इस परंपरा को सालों से निभाया जा रहा है। ऐसा माना जाता है कि नई दुल्हन के लिए ससुराल में पहली होली देखना अशुभ माना जाता है। जी हाँ, शादी के बाद पहली होली का क्रेज़ हर लड़की को होता है, लेकिन भारत में कई जगह पर यह एक रस्म होती है जिसमें शादी के बाद पहली होली लड़की को अपने ससुराल में नहीं बल्कि मायके में ही मनानी पड़ती है। ये परंपरा सालों से चली आ रही है, लेकिन इसके पीछे क्या मान्यता है ये बहुत ही कम लोग जानते हैं। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताएंगे कि शादी के बाद नई नवेली दुल्हन ससुराल की पहली होली क्यों नहीं देखती है, इसके पीछे क्या वजह है, ऐसा क्या कारण है कि शादी के बाद पहली होली लड़की को अपने मायके में मनानी होती है। तो आपको बता दें कि शास्त्रों के अनुसार पहली होली सास और बहू को एक साथ जलते हुए नहीं देखनी चाहिए, क्योंकि सास और नई बहू का एक साथ होली को जलते देखना बहुत ही अशुभ माना जाता है, जिसका असर घर के लोगों पर भी पड़ता है। साथ ही इन दोनों के रिश्तों में भी खटास आती है, या फिर दोनों के लिए व्यक्तिगत तौर पर भी ये अशुभ फल देने वाला हो सकता है। इसी कारण से पहली होली पर नवविवाहिता लड़की अपने मायके जाकर होली खेलती है। होली के मौके पर लड़की पहले ही अपने मायके चली जाती है और पति होली वाले दिन अपने ससुराल आता है और अपनी पत्नी और सालियों के साथ होली खेलता है, जिसकी वजह से पति और पत्नी के बीच में आपसी संबंध और प्यार बढ़ता है। लड़की का पहली होली पीहर के आंगन में खेलने से नौ जोड़े का वैवाहिक जीवन सुखमय और सौहार्दपूर्ण बीतता है।
एक तो शादी के बाद पहली होली मायके में करने से नई नवेली दुल्हन अपने पति के साथ खूब एंजॉय करती है। इससे दोनों के बीच में प्यार बढ़ता है। साथ ही दामाद का भी अपने ससुराल पक्ष से संबंध स्ट्रांग बनता है। तो दोस्तों, यही कुछ कारण है कि नवविवाहित लड़की अपनी पहली होली मायके में मनाती है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।